नमस्का दोस्तों वास्तु ग्यान में आपका स्वागत हैं सभी भगवानों में भगवान शिव ही एक ऐसे भगवान है जो अपने भगतों की पूजा पाट से जल्दी प्रसन हो जाते हैं इसलिए इने भोले नाद और भोले बंडारी भी कहा जाता है और यही कारण था कि अस स्थानी से प्रसंद किया जा सकता है सावन के मा में गरीबों को भोजन कराएं इससे आपके घर में कभी अनकी कमी नहीं होगी तथा पित्रों की आत्मा को शांती मिलेगी सावन में किसी नदी या तलाब के पास जाकर ओम नमस्षिवाई का जब करते हुए आटी की गोलिया मचलियों को खिलाएं सावन में 21 बिल पत्रों पर ओम नमस्षिवाई लिखके शिवलिंग पर चड़ाएं इससे आपकी सभी मनोकामनाय पूरी होंगी सावन के महीने में शिवलिंग पर केसर मिला दूद चड़ाने से विवहाकारे में आ रही बादा दूर होती है भगवान शिव का चमेली के तेल से पूजन करने पर वाहन सुख मिलता है महादेव को दूद अर्पित करने से रोगों से मुक्ती और स्वास्ते अच्छा होता है लाल वह सफेद आकड़ी के फूल और गंगा जजजे भगवान शिव का पूजन करने पर मोक्ष की प्राप्ती होती है शिवलिंग पर दही चड़ाने से व्यक्ती कोई शान्ती की प्राप्ती होती है अगर आपका मन परेशान रहता है तो आप शिवलिंग पर दही चड़ाएं शिवलिंग पर चंदन चड़ाने से समाज में मान परतिष्टा प्राप्त होती है महादेव को शेह चड़ाने से सम मंदों में मधुर्ता आती है यदि कोई व्यक्ति शारेडिक रूप से स्वस्त नहीं है तो उसे भगवान शिव का अभिशेग गउं माता के शुद्गी से करना चाहिए शिव जी की पूजा करने के बाद आधी परिकर्मा अवश्य करें ऐसा करने पर बहुत ही जल्द शुफ आने से व्यक्ति के विचार अधिक प्रसंद होते हैं और बुरे विचारों से मुक्ति मिलती है इसी के साथी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए अपने दोस्तों रिष्टिदारों के साथ शिर कीजिए और सब्सक्राइब कीज आप तक सबसे पहले पहुंच सके धन्यवा दोस्तों